और अब खबर सीकर के फतैपूर शेखावटी से है जोहां नैशनल हाईवे बावन पर आपको बतादे कि फदनपुरा के पास भीशन सड़क हाथसा हो गया और इस हाथसे में एक ट्रक ने कार को टक कर मार दी जिससे कार में सवार दो लोगों की मौत हो गई है में तक जैपूर के फागी के निवासी है जो कुलू मनाली घूमकर जैपूर की तरफ लोट रहे थे और इस हाथसे में एक महिला और एक पुरुष की मौके पर ही मौत हो गई है वहीं दो वक्ती इसमें गंभी रूप से घायल हो गए हैं इसाने लोगों की मदद से घायलों को अस्पताल पहुचाया गया जिनकी हालत अभी भी गंभी बताई जा रही है वहीं ग्रामीनों ने यह भी आरोप लगाया है कि जब लोग घायलों की मदद कर रहे थे उसी दर्मियान रामगर एसजीम घटना सल के पास से गुजरी और लोगों ने जब उनसे रुखने को कहा तो उन्होंने जल्दी में होने की बात कहकर करनी काट दी और इसको लेकर भ हमारे शेरामगरी के लाके बात विजेनाजी का असरी के पास से और हमें प्लिक को इतला करके को प्लिक कुला जिश्मिलबाद आ रही है और एक सो आट भी आगी है जो हमने उनको घायलों को भेज दिया